As you know that अभी हम लोग हीट ट्रांसफर को स्टडी कर रहे थे एंड हीट ट्रांसफर में मैं दो लेक्चर ले आया हूं और दो लेक्चर में काफ़ी बेसिक बेसिक चीज़ों के बारे में मैं आप लोगों को बताया हूं। अब उसी से रिलेटेड हम लोग आज क्वेश्चन लगाने वाले हैं और यह आपके लिए टेस्ट होने वाला है। आप जो पढ़े हो दो लेक्चर में कितना क्वेश्चन आपसे बन पा रहा है यही मैं आप लोग का चेक करूंगा और फिर मैं आप लोग का देखूंगा कि आप लोग का प्रिपरेशन कैसा चल रहा है और आप भी अपना प्रिपरेशन को जज कर सकते हो, राइट, कि समझ में कितना आया, कितना क्वेश्चन लग रहा है। देखो कितना भी क्वेश्चन को, थ्योरी को समझो, लॉ को समझो, जब तक उससे क्वेश्चन नहीं लग रहा ना तो फिर वो समझा हुआ बेकार है, समझ गए। जहां पे क्वेश्चन आपका लग गया है ना, जो आपने पढ़ा उससे अगर क्वेश्चन बन रहा तब समझ जाओ कि हाँ अब मुझे सच में समझ आया है। अगर क्वेश्चन नहीं बन पा रहा तो वो समझा हुआ कोई फायदा नहीं है। तो वही मैं देखूंगा और साथ ही साथ मैं एक्सप्लेन भी करते हुए चलूंगा, जैसे जैसे आप आंसर देते जाओगे मैं एक्सप्लेन भी करते हुए चलूंगा। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। कहा गया कि मेटल जो होता है, धातु है ना, metal are very good conductor. क्यों होता है भाई? फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट की वजह से, या their atom are relative far apart, बहुत दूर दूर रहता है इसके वजह से एटम्स, या एटम कोलाइड करते रहता फ्रीक्वेंटली, जल्दी जल्दी, या ऑल ऑप्शन। तो वेरी नाइस, करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा मेरा? Free electron. मैंने कहा था कि जो भी सॉलिड होता है, सॉलिड में दो तरीके से आपका क्या करता है, हीट ट्रांसफर दो रीजन की वजह से होता है, है ना, हीट ट्रांसफर। पहला मैंने क्या कहा था, फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से, फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से, और दूसरा मैंने कहा था किसके वजह से, आपका लेटिस वाइब्रेशन की वजह से, लेटिस वाइब्रेशन की वजह से, राइट। ये दो रीजन था जिसके वजह से सॉलिड में मेरा हीट ट्रांसफर होता था। सॉलिड में क्या होता था मेरा, हीट ट्रांसफर होता था, जिसमें ये होता था इनके सब मेटल में देखा जाता है, है ना, और ये आपको देखने को मिलता है क्या, मेटल में भी देखने को मिलता है, एज वेल एज ये आपका नॉन मेटल में भी देखने को मिलता है। क्लियर? चलिए तो answer will be your A number. Very good evening Subodh, है ना, चंदू, विकास, पूजा, चलिए सभी बच्चों को very good evening. Okay okay Sulabh Shakti, thermo वाला भी आप लोग का चल जाएगा, ठीक है। चलिए मैं लिंक दे दिया हूँ, टीम जल्दी ही अपलोड कर देगी, डोंट वरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, कहा गया heat is mainly transfer by conduction, convection and radiation. देखो ये थोड़ा सा मैं क्या कर रहा हूँ कि आपको थोड़ा सा एडवांस क्वेश्चन दे दिया हूँ। मैं अभी तक बताया हूँ कंडक्शन के बारे में, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन ये तीनों कहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, तो ये कौन सा आंसर हो जाएगा। और इसका मैं आपको बता दूं आंसर क्या आ जाएगा, जो थंबनेल में है ना वो आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगर आप फर्स्ट लेक्चर का थंबनेल देखे होंगे ना तो वहां से आप आंसर को देख सकते हो। तो बताइए आंसर इसका क्या हो जाएगा, कहाँ पे आप लोगों को कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन। कंडक्शन क्या होता था आप लोगों को याद है कि ड्यू टू लेटिस वाइब्रेशन या फिर फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से, फिजिकल टच की वजह से। कन्वेक्शन मीडियम रहता है, और रेडिएशन मीडियम ना भी रहे फिर भी वो मेरा जा सकता है, वैक्यूम में भी ट्रेवल कर सकता है, राइट। तो उसके बारे में इन तीनों चीज कहाँ पे मुझे देखने को मिलता है, इसका कोई बता सकता तो बताइए आंसर।
चलिए वेरी नाइस। तो यहाँ पे जो है करेक्ट आंसर आ चुका है सुलभ शक्ति का। Answer for this particular question were C, boiler का फर्नेस। तो बॉयलर जो फर्नेस होता है, बॉयलर का फर्नेस, इसमें आपको कंडक्शन भी देखने को मिलता है, कन्वेक्शन भी देखने को मिलता है एंड रेडिएशन भी देखने को मिलता है। ठीक है, समझ गए मेरी बात की नहीं? अब बात करेंगे सर जी यहाँ पे जैसे बात करेंगे कि रेडिएशन, तो जैसे आपका फर्नेस वाला पूरा एरिया होता है वो रेडिएशन की वजह से हीट ट्रेवल करता है, और वहीं बात करा जाए जैसे स्टीम बॉयलर में जा रहा है कंडक्शन की वजह से, क्योंकि आपका स्टीम का जो बॉयलर है और हीट है आपस में कनेक्टेड है, और मान लो ये स्टीम का बॉयलर इतना बड़ा रखा हुआ है और यहाँ पे नीचे में हीट दे रहे हैं, तो इस पार्ट को गर्म करता है, लेकिन इस पार्ट को ये जो गर्म किया, इस पार्ट को ये गर्म किया, इसके बाद ये पूरा फैल जाता है चारों ओर, तो वो क्या हो गया, कंडक्शन आ गया। और हॉट फ्लू जो होता है, हॉट फ्लू गर्म होके वो फिर पूरा गैस अंदर के गैस स्टीम को भी गर्म कर देता है, तो वहाँ पे क्या होता है, कन्वेक्शन। तो कन्वेक्शन हो गया, कंडक्शन हो गया और यहाँ पे आपका रेडिएशन आ गया, तो तीनों चीज देखने को मिलता है, राइट। चलिए तो ये हो गया आपका C will be the answer. वैसे अभी आपको कन्वेक्शन नहीं मैं समझाया हूँ और ना ही रेडिएशन समझाया हूँ, तो बस मैं आपको एक एडवांस क्वेश्चन दे दिया, लेकिन इन दोनों के बारे में जब समझेंगे तो और बेटर तरीके से आपको समझ आएगा कि सर ये क्यों आपने एग्जाम्पल लिया। खैर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट क्वेश्चन की और ये भी थोड़ा सा एडवांस क्वेश्चन है, क्योंकि प्रीवियस लेक्चर के जब मैं थ्योरी का था उसमें आपको थोड़ा सा बताया था किसके बारे में, मैं आप लोगों को बताया था फूरियर लॉ के बारे में, फूरियर लॉ के बारे में। तो यहाँ पे उसी का ये है क्वेश्चन, उसको थोड़ा समझिए और बताइए आंसर क्या आ जाएगा। यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या कहा गया, क्वेश्चन ये कहा गया that the rate of heat transfer across any plane normal to the x direction is proportional to the wall area and the temperature gradient in the x direction. The statement is also referred to as, किसके द्वारा दिया जाता है? तो अगर फूरियर लॉ में दिखाया था थोड़ा सा आपको, तो मैंने कहा था Q is directly proportional to क्या आ जाता है, A into D T upon D X, है ना। या फिर जब मैं प्रोपोर्शनल को हटाता हूँ तो आके जुड़ जाता है एक मेरा के यहाँ पे, K A D T upon D X, यही होता है फूरियर लॉ, जिसमें हीट ट्रांसफर हो जाता क्यू मेरा, ए हो जाता, के हो जाता थर्मल कंडक्टिविटी, ए आ जाता उसके एरिया, डी टी आता उसका क्या, जो भी टेम्परेचर आ जाता उसका, ठीक है, समझ गए मेरी बात की नहीं, टेम्परेचर डिफरेंस हो जाता है, है ना, टेम्परेचर डिफरेंस हो जाता है, डी एक्स क्या आता है, D X, D X is your thickness, thickness आ जाता, समझ गए। तो ये सारे चीज पे क्या करता है, डिपेंड करता है, ये सारे चीजों पे क्या करता है, डिपेंड मेरा करता है। तो वही क्या आ जाता है, ये सारी सारे चीज का बात करा गया है, तो ये हो जाता है मेरा फूरियर लॉ। इसके भी बारे में हम लोग आगे चलकर और समझेंगे, तो आप बिल्कुल टेंशन ना लो। मैं कुछ एडवांस क्वेश्चन भी थोड़ा लिया हूँ, देखते कितना स्टूडेंट है जो अटेम्प्ट कर पा रहे किस तरह का क्वेश्चन। देखना ये भी इंपॉर्टेंट है ना कि मैं कितना पढ़ा रहा हूँ, आप लोग को समझ तो बहुत अच्छा आता है, है ना, बोलते मजा आ रहा है सर, लेकिन क्वेश्चन कर पा रहे कि नहीं कर पा रहे, थोड़ा सा एक दो एडवांस भी लिया हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Liquid metal having highest thermal conductivity is of sodium, lead, potassium, mercury. इन तीनों में कहा गया है कि लिक्विड मेटल, देखो मेटल में भी लिक्विड का बात करा गया कि उसका हाईएस्ट थर्मल कंडक्टिविटी है किसका, इन सब में से।
इन सब में से किसका होगा? अब ये क्वेश्चन मैं जानबूझ के रखा हूं, यस, इसी कंफ्यूजन के वजह से ये क्वेश्चन में रखा हूं। याद रखना इसका आंसर डी नहीं होगा, नहीं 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 नहीं, इसका आंसर डी नहीं होगा, इसका आंसर डी नहीं होगा, इसका आंसर डी नहीं होगा। हाँ, अगर यहाँ पे, अगर यहाँ पे देखो मेरा बात समझना, कोई एक चीज बताना, सोडियम जो होता है हाईएस्ट रिएक्टिव मटेरियल होता है, ठीक है, मेटल होता है, बहुत ही रिएक्ट करता है। और आप बताओ कि कौन सा ऐसा मेटल है जिसको हम लोग किरोसिन वगैरह में लगते हैं, क्या कोई आंसर दे सकता है? Then C no, yes, answer will be your A, sodium. Sodium जो होता है, अब देखो मेरा बात समझना, दिक्कत क्या है कि सोडियम जो होता है ना ये सॉलिड में भी पाया जाता है, और सोडियम जो है, एक सेकंड सॉलिड सॉलिड में लिख दिया, सोडियम जो है, सोडियम सोडियम सॉलिड में भी पाया जाता है, और सोडियम जो है ना वो उसको चाहे तो पानी में घोल के लिक्विड में भी उसको मिक्स कर सकते हैं। इसी वजह से यहाँ पे क्या जाता है, थर्मल कंडक्टिविटी सोडियम का ज्यादा आएगा मर्क्यूरी से। अगर सोडियम नहीं रहता तो मर्क्यूरी आपका हो जाता करेक्ट आंसर। अच्छा, तो आप बोलेंगे सर जी एक बार सारे मेटल का आप बता दीजिए थर्मल कंडक्टिविटी कितना कितना होता है। चलो यहाँ पे मैं बता देता हूँ और कुछ का, ये आप लोग क्या करना ना, ऐड कर लेना अपने नोट्स में, ठीक है, ऐड कर लेना अपने नोट्स में इन सब के बारे में मैं जो भी बता रहा हूँ, ठीक है। यस, सोडियम पोटेशियम, लेकिन इसमें थर्मल कंडक्टिविटी सोडियम का ज़्यादा होता है इन दोनों से। सोडियम पोटेशियम दोनों को हम लोग किरोसिन में रखते हैं हाई रिएक्टिव की वजह से, मतलब ये इतना रिएक्टिव होता है कि आ, आपके एयर में भी हल्का टेम्परेचर रहेगा तो लग जाएगा आग। चलिए जैसे बात करते हैं डायमंड का, जो आप लोग को याद होगा, डायमंड का कितना हो जाता थर्मल कंडक्टिविटी ने क्या बताया था, दो तीन जीरो जीरो, याद है, दो तीन जीरो जीरो। और यूनिट क्या लेते हैं, वाट पर मीटर केल्विन। इसको हम लोग फुरियर लॉ में एक्सप्लेन करेंगे इसका यूनिट इतना क्यों होता है। और मैंने क्या कहा था, ये तो हो गया फर्स्ट नंबर। सेकंड हम लोग बात कर लेते हैं, जैसा आपका आ जाता सिल्वर, तो सिल्वर का मैंने चार सौ कहा था ना, तो चार सौ या चार सौ पांच वाट पर मीटर केल्विन आ जाता है, ठीक है, ये हो गया सिल्वर का। थर्ड नंबर बात करें जैसे पोटेशियम का, तो मैं यहाँ पे पोटेशियम बता देता हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन जब यहाँ पे आया है तो आप लोगों को पता होना चाहिए कितना होता है, एक बार देख लोगे तो याद आ जाएगा। ये सौ के आसपास रहता है वाट पर मीटर केल्विन। वहीं अगर जैसे मैं बात करता हूँ इसके नीचे होता है सोडियम, मेरा सोडियम है ना, क्योंकि यहाँ पे देखो बोलेंगे सर पोटेशियम का बात करा जाए, क्योंकि यहाँ पे जब मतलब मेटल है दोनों, मेटल है दोनों, लेकिन लिक्विड में घोलने के बाद किसका ज्यादा थर्मल कंडक्टिव होगा वो कहा गया था। तो सोडियम ना लिक्विड में भी पाया जा सकता है, और सोडियम जो होता है, एक सेकंड पहले मैं सॉलिड लिखाऊंगा क्योंकि सॉलिड का थर्मल कंडक्टिविटी ज्यादा होता है ना, ऑब्वियसली बात है, क्योंकि वहां पे लेटिस वाइब्रेशन फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से। तो यहाँ पे एक सॉलिड पहले लिख देता हूं मैं, सॉलिड है ना। एक सेकंड थोड़ा अच्छे से ये चीज नहीं आ रहा ना, आप लोग को दिखाई नहीं दे रहा है, थोड़ा मैं कर देता हूँ क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। सॉलिड और, और एक बार आ जाता है मेरा लिक्विड, है ना। तो यहाँ पे आ जाएगा फिफ्थ नंबर में फिर से सोडियम लिखता हूँ, सोडियम लिक्विड। तो जब सॉलिड में रहेगा तो इसका 85 के आसपास आपका वाट पर मीटर केल्विन देगा, और जब लिक्विड हो जाता है तो देता है लगभग आप 5 से 8 बोल सकते हो, या फिर मैं 8 ही कर देता हूँ, दो चीज लिखोगे तो आप लोग कंफ्यूज हो सकते हो। तो 8 के अबाउट देता है ये वाट पर मीटर केल्विन, समझ गए। अच्छा, और अगर मैं मर्क्यूरी का बात कर, एक सेकंड, सो सॉरी सो सॉरी मैं क्या कर रहा हूँ, ये तो मर्क्यूरी का मैंने लिख दिया, इसका देता है ये 85 यहाँ पे आ जाएगा, and so sorry so sorry 8 तो उसका होता, मैं आपको बताया था, ये हो जाएगा आपका, अगर बात करता हूँ किसका, सॉलिड का, तो ये 140 के आसपास देता है, हाँ। और इस 6 नंबर में मुझे लिखना मर्क्यूरी एच जी का, ये मेरा हो जाता है 8 वाट पर मीटर केल्विन। और last but not the least, जैसा लेड, लेड था, तो अगर लेड का बात करेंगे तो ये 36 के आसपास देता है वाट पर मीटर केल्विन। चलिए हो गया ये डाटा भी। इसमें देखो कुछ कुछ चीज़ें मैं आपको बताया हूँ, जैसे कि आपको डायमंड पता है, सिल्वर बताया हूँ, एच जी बताया हूँ, लेड बताया हूँ, तो ये ना सोडियम और पोटेशियम वाला ध्यान रख लेना है ना, सोडियम पोटेशियम वाला ध्यान आप लोग रख लेना है, समझ गए। चलिए समझ गए, तो आंसर ये वाला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे आ जाएगा, ये सीट आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है, ठीक है। फ्रीऑन ट्यूबल का तो मैं तो बता दिया हूँ अमित, फ्रीऑन वगैरह का बता दिया हूँ मैं, उस तरह का मेटल का अधिकतर बात करा, these all are my metals, ठीक है, समझ गए। चलिए अभी और क्वेश्चन आएगा, ऐड करते जाएंगे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। तो वो रेफ्रिजरेंट होता है ना, कूलेंट होता है, यहाँ पे सारे मेटल के बारे में बात कर रहे थे, तो मेटल का चार्ट एक तरह से बता दिया, सब देखोगे एक तरह से मेटल ही होता है, राइट। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, और मैं बार बार बोल रहा हूं कि प्लीज जो चीज मेंशन नहीं है नोट्स में, आप खुद से नोट्स में उसको नोट कर लेना, बाद में फिर अगर इससे क्वेश्चन आए तो फंसोगे, वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए, the amount of heat flow through a body by conduction is directly proportional to the surface area of the body, directly proportional to the temperature difference of the two faces of the body, या depending upon the material of the body, या फिर ऑल ऑप्शन आर करेक्ट। देखो किस पे किस पे मेरा हीट ट्रांसफर डिपेंड करता है, ये बहुत ही सिंपल सा प्यारा क्वेश्चन है, बताइए। Very good, answer will be your D number, very nice, D number. ये भी फूरियर लॉ से भी निकाल सकता हूँ, फिर ऐसे भी जानते हो, मैं आपको कहा था कि अगर टेम्परेचर डिफरेंस बढ़ेगा, मैंने कहा था ना Q directly proportional to temperature difference, ये मैंने आपको कहा था, मैंने आपको एरिया के बारे में बताया था, ठीक है। तो यानी ये भी होगा, ये भी होगा, और मटेरियल पे भी डिपेंड करेगा। भाई साहब ये मटेरियल मेरा, जैसे अभी हम लोग मटेरियल बात करें कि ये डायमंड है कि सिल्वर है कि पोटेशियम है कि एच है कि लेड है कि कॉपर है कि ब्रास है, तो क्या लकड़ी है, है ना, या पत्थर है, तो ये सब मटेरियल पे ही डिपेंड करता है। तो ये सारे चीज़ों पे डिपेंड करता है, सारे चीज़ों पे डिपेंड करता है। और यही तो, यही सारा चीज़ को हम लोग किस में लिखते हैं, फूरियर लॉ में, कि Q is directly proportional to आपका A into D T upon D X, तो यही तो आ जाता, दिस इज योर एरिया, नीचे में आ जाता मेरे एरिया, ऊपर में आ जाता मेरा टेम्परेचर, है ना, ये आ जा, ए, एक सेकंड, ये this is your thickness, thickness आ जाता, ए आ जाता एरिया, और यहाँ से जब इज इक्वल टू करेंगे तो के आ जाता है, और के थर्मल कंडक्टिविटी, और याद होगा क्या है, ये मटेरियल प्रॉपर्टी है। के क्या है मेरा, के मेरा मटेरियल प्रॉपर्टीज है, जो कि अलग-अलग मटेरियल के लिए अलग-अलग प्रॉपर्टी होता है, इसीलिए हम लोग क्या किए, के को लेके चले, और के सबके लिए अलग होता है, अलग-अलग मटेरियल के लिए, राइट। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का डी हो जाएगा। तो यहाँ पे पूजा, विकास, अमित, चंदन, है ना, अमरिंदर, अ, रुपेश, सभी का करेक्ट आंसर है, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया है, the thermal conductivity of non metallic amorphous solid. देखो यहाँ पे पहली बात सॉलिड दो तरह का होता है, मैंने कहा था, एक होता क्रिस्टलाइन, है ना, और एक होता है मेरा अमॉर्फियस। तो मैंने क्या कहा था, अमॉर्फियस सॉलिड जो होता है वो रेगुलर स्ट्रक्चर नहीं देखने को मिलता जहां तहां रहता है, लेकिन क्रिस्टल स्ट्रक्चर में परफेक्ट आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। और इसके वजह से इसमें जो मेरा लेटिस वाइब्रेशन होता है वो ज़्यादा होता है इसके केस में, इसके लिए इसमें थर्मल कंडक्टिविटी भी ज़्यादा होता है। समझ गए मेरी बात की नहीं? मतलब हीट ट्रांसफर रेट इसमें क्या होगा, मैक्सिमम होगा इनके सब इससे अगर कंपेयर करा जाए तो। चलिए on the basis of that, लेकिन यहाँ पे बात करा गया अमॉर्फियस नॉन मेटालिक का, मेटालिक नहीं नॉन मेटालिक का, समझ गए। अच्छा नॉन मेटालिक, जैसे मान लो आप ले लो डायमंड तो नॉन मेटालिक है, वुड ले लो उस तरह से, तो अमॉर्फियस सॉलिड लेकिन बात करा गया। अब देखो डायमंड इसमें आएगा नहीं क्योंकि डायमंड में क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर पाया जाता है, राइट। अमॉर्फियस का बात करा गया solid with decrease in temperature, तो टेम्परेचर के भी यहाँ पे बोल रहा है कि बताइए टेम्परेचर है ना, के और टेम्परेचर के बीच में क्या रिलेशन रहेगा, क्या रिलेशन रहेगा ये आप लोग को बताना। और ध्यान रखना मैं आपको गैस के बारे में बताया था तो आप लोग इससे कंफ्यूज मत होना। अच्छा देखो कंफ्यूज हो गए ना आप लोग, है ना। अच्छा रिमेन कांस्टेंट क्यों बोले यहाँ पे, कई सारे स्टूडेंट रिमेन कांस्टेंट क्यों बोला गया, आंसर हो जाएगा डी स्टूडेंट डी। जब मैं गैस के बारे में बात किया था तो आप लोग याद होगा कि वेलोसिटी जब इंक्रीज करता है तो टेम्परेचर भी इंक्रीज करता है, और मैंने कहा था जब वेलोसिटी इंक्रीज करता है तो उसमें आपस में कोलोजन भी इंक्रीज करता है, कोलोजन की वजह से हीट ट्रांसफर रेट भी बढ़ता है। तो यानी कि अगर टेम्परेचर मेरा बढ़ रहा है तो थर्मल कंडक्टिविटी भी मेरा बढ़ता है। लेकिन इन केस ऑफ गैस मैंने बात करा था, गैस का याद होगा मैंने गैस के बारे में बात करा था। और यहां पे बात करा गया एक तो सॉलिड है, नॉन मेटालिक है, सॉलिड है, लेकिन नॉन मेटालिक है, तो इस केस में क्या था, डिक्रीज होता थर्मल कंडक्टिविटी और non metallic amorphous solid with decrease in temperature decrease, समझ गए। तो ये ध्यान रखना आप लोग को, यानी कि कम से कम ये गैस की तरह ही बिहेव करता है, समझ आया, depending on the orientation of the molecule. वही बात है ना कि ये मेरा अमरफियस है ना, अमरफियस है ना, आपको देखो ये जैसे यहाँ पे अमित बहुत अच्छा आंसर दिए हैं, है ना, या आंसर दिए नहीं डियर, नहीं डियर, अमॉर्फियस है ना, अमॉर्फियस है, मेरा बात समझ रहे हैं, यही तो आप कंफ्यूजन हो जा रहे हो। आपको खुद जब आपने बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन दिया है और वही एक्सप्लेनेशन को मैं पढ़ के सबको सुनाता हूँ। आपने कहा depending on orientation of molecules, तो आपको पता है कि क्रिस्टलाइन होता है, एक अमॉर्फियस होता है। अमॉर्फियस में जहां तहां मॉलिक्यूल्स पड़ा रहता है, जैसे देखो इस तरह से ओरिएंटेशन उसका सेम नहीं रहता है, इससे बहुत अच्छा पाया जाता है। तो ये चूंकि अमॉर्फियस बोला है ना, तो खुद सोचो कि जो अमॉर्फियस मेरा नॉन मेटालिक होगा उसमें एक तो नॉन मेटालिक है, मेटालिक में ज़्यादा होता है, तो नॉन मेटल में तो और कम होगा, उसमें भी उसमें भी अमॉर्फियस है और कम और कम होगा, क्रिस्टलाइन रहता तो ज़्यादा होता। तो ऑब्वियसली बात है अगर मेरा अमॉर्फियस है तो ऑब्वियसली बात है ऊपर से कहा गया थर्मल कंडक्टिविटी डिक्रीज कर रहे हैं उसका, तो डिक्रीज कब होगा, जब टेम्परेचर भी डिक्रीज करेगा, समझ गए। तो answer will be D number, क्योंकि हीट वो भाई ये रहा मॉलिक्यूल्स, ये एक मॉलिक्यूल रहा, ये मेरा जो है मेरा ये ट्रांसफर कर ही नहीं पाएगा क्योंकि बहुत दूर है, तो बहुत दूर है तो ये जो अपना हीट है टेम्परेचर है वो इसको दे ही नहीं पाएगा क्योंकि यहाँ पास में है ही नहीं, पास में साटा साटा रहता तब तो देता, तो ना, तो ऑब्वियस बात टेम्परेचर घट रहा है, तो टेम्परेचर घट रहा है तो थर्मल कंडक्टिविटी भी घट जाएगा क्योंकि पास ही नहीं कर पाएगा टेम्परेचर की वजह से, तो हीट ट्रेवल करता है, तो टेम्परेचर सामने गया ही नहीं तो कहाँ से थर्मल कंडक्टिविटी बढ़ेगा, तो घटेगा दोनों। क्लियर, वेरी नाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए with increase in temperature thermal conductivity of air, देखो एयर, अब एयर आ जाता है गैस में, तो इसका भी जस्ट मैंने आप बताया था, इसका हम लोग थ्योरी में भी डिस्कस किए बहुत अच्छी तरह से, तो इसका आप लोग आंसर कर सकते हो अच्छी तरह से। यस वेरी गुड। तो इसी तरह से आप लोग को पकड़ना है ना कि क्वेश्चन बोलना क्या चाह रहा है, है ना, तब ना इसी तरह से करोगे। इसीलिए मैं आप लोगों को क्वेश्चन लाया हूं कि कोई क्वेश्चन लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यस, अगर टेम्परेचर इंक्रीज करता है तो थर्मल कंडक्टिविटी ऑफ गैस जो रहेगा वो इंक्रीज करेगा, ठीक है, गैस इंक्रीज करता है, वेरी नाइस। लेकिन ये सॉलिड के लिए नहीं होगा। तो वेरी नाइस, करेक्ट आंसर आपका सबका करेक्ट है। चलिए अब यहाँ पे 20 बच्चे जुड़ चुके हैं और मैं आपको पहले बता दिया ना, ठीक है, कि आज आप लोग का ऑफर चल रहा है, ईद का ऑफर, तो आप परचेज कर सकते हो कोर्स को, 20% तक का ऑफ मिल जाएगा। टीम से भी आप कॉन्टैक्ट कर लेना, है ना, उससे आप लोग को और एक्स्ट्रा ऑफर भी मिल जाएगा। केवल आज तक के लिए है, क्योंकि कुछ बच्चे एक दो दिन पहले क्लास में सारे बच्चे बोल रहे थे सर जी ऑफर वगैरह चल रहा है कि नहीं कोर्स से रिलेटेड, तो आज ऑफर है, जिन बच्चों को इंटरेस्टेड है कोर्स में आप ले सकते हो, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर मिल जाएगा पूरा डिटेल आपको। चलिए तो वेरी नाइस, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इजी क्वेश्चन था। ओके, इस क्वेश्चन में क्या कहा गया था, process of heat transfer from one particle of the body to another without actual motion of, देखो विदाउट कहा गया, विदाउट, विदाउट एक्चुअल मोशन मतलब मोशन नहीं कर रहा, समझ गए, मोशन नहीं मतलब एक पार्टिकल जो है ये यहां से लेकर यहां तक नहीं जा रहा है, यहां से क्या कर रहा है, केवल वाइब्रेट कर रहा होगा। तो बताओ वाइब्रेट के थ्रू से जो मेरा हीट को ट्रेवल करता है, मोशन करवाता है, वो किस में आ जाता है, कंडक्शन में, कन्वेक्शन में, रेडिएशन में, या ऑल ऑप्शन आर करेक्ट।
देखो यहाँ पे अमित सी बोल रहे हैं, भाई साहब अमित जी आप सी क्यों बोल रहे हैं डियर? अमित आप तो अच्छे स्टूडेंट हैं, आप तो हमेशा सोच के आंसर देते हैं, थोड़ा सा टाइम लो डियर। यस डियर बिल्कुल, कंडक्शन ना, कंडक्शन विदाउट कहा गया, विदाउट मतलब नहीं होना चाहिए मोशन, गति नहीं करना चाहिए, क्योंकि लिक्विड में बात करा जाए, गैस में बात करा जाए तो मोशन कर जाता है, समझ गए। कन्वेक्शन में, कन्वेक्शन में लिक्विड गैस हम बोलते हैं प्रीडोमिनेट होता है क्योंकि मोशन कर जाता है। रेडिएशन में तो चलो मीडियम नहीं भी होगा फिर भी चल जाएगा। तो बात ये कर रहा है कंडक्शन का, तभी ना कहा एक बॉडी से दूसरे बॉडी में मोशन नहीं कर रहा, मतलब जाना चाहिए हीट ट्रेवल लेकिन मोशन करके नहीं, तो वाइब्रेट के थ्रू या फ्री इलेक्ट्रॉन के थ्रू, वही दो कंडीशन है। तो दैट्स अ कंडक्शन प्रोसेस। ना सर सी नहीं बोल रहा, अच्छा अच्छा कोई बात नहीं, शायद मिस्टेक, क्योंकि आपका सी आया था, सी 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 बोल रहे थे तो मुझे लगा शायद बोल रहे हैं, क्योंकि इससे पहले भी आंसर तो ए था, ठीक है ओके कोई बात नहीं। चलिए अब बात करते हैं यूनिट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी, मैंने अभी जस्ट बताया था, है ना। तो चलिए बताइए इसका आंसर क्या आ जाएगा। वैसे देखो यूनिट के बारे में हम लोग ऐसे प्रॉपर मैं आप बताया तो हूँ थ्योरी में, लेकिन मेरा आदत जब तक पूरी फुल डिटेल में आप लोगों को पूरा समझाना जाए with the help of derivation, तो अभी हम लोग फुरियर लॉ में उसको पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी आपको पता तो है, आप आंसर कर सकते हो, मुझे इतना उम्मीद है, लेकिन प्लीज गलत मत आंसर करना। वेरी नाइस, सभी का करेक्ट है, लेकिन इसका आंसर बताओ, है ना। सुलभ शक्ति से प्रीवियस का पूजा निशा, अरे सी इसका मार रहे हो क्या आप लोग? हाँ सॉरी सॉरी, सही सही, यस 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 यस, मैं भी कहा, ठीक ठीक ठीक, वाट मट, वाट पर मीटर केल्विन, यस यस, वाट पर मीटर केल्विन, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट। आप सभी स्टूडेंट का जो है ये यहाँ पे जो आप लोग क्वेश्चन लगाए हो वो हंड्रेड परसेंट आप लोग का करेक्ट आंसर है, समझ गए, वेरी नाइस। चलिए वेरी गुड, ट्वेंटी स्टूडेंट लाइव आ चुके हैं, मुझे तो और ज़्यादा चाहिए और बच्चे केवल आठ लाइक किए हैं, तो एक बार सारे बच्चे फटाफट लाइक भी कर दो, ठीक है, ट्वेंटी लाइक कर दो फटाफट। एंड बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए, metal are good heat conductor because of, because of, देखो वही क्वेश्चन है भाई, लेकिन ये क्वेश्चन पूछा गया दूसरे एग्जाम में कई सारा। अब यहाँ पे जो मैं यहाँ से स्टार्ट लिया, देखो ये लास्ट था बारह नंबर का, इक्कीस नंबर तक क्वेश्चन गए थे, राइट। अब जो क्वेश्चन आ रहा ना ये अलग अलग एग्जाम्स का मैं बताते चलूंगा किस किस एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया। जैसे इसका मैं बताऊं कहाँ कहाँ पूछा गया है, ये आपको इसरो में पूछा गया, ये इसरो आई आई एस आर ओ है ना, ये दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया था आई एस आर ओ के वी एस एस सी में, ठीक है, टेक्नीशियन असिस्टेंट के पोस्ट में था, टेक्निकल असिस्टेंट। इसके अलावा वेस्ट बंगाल के P C S A A में पूछा गया क्वेश्चन है दो हज़ार अठारह का। फिर ये इसरो में और एक बार पूछा गया क्वेश्चन है, है ना, इसरो का दो हज़ार सोलह में पूछा गया। फिर इसरो में पूछा, आई एस आर ओ के पूछा आपका आई एस एस सी में, ये पूछा गया था दो हज़ार सोलह में और एक बार। फिर आर आर बी सीनियर सेक्शन इंजीनियर में पूछा था 2015 का। फिर आरआरबी जेई में पूछा गया क्वेश्चन है 2015 में ही अलग अलग शिफ्ट में, है ना। एंड फिर आपका एमपी में जो आपका ईएसबी का एग्जाम हुआ है वहां भी पूछा गया। तो ये कई बार जो है ना वो पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। MP sub engineer में पूछा गया क्वेश्चन 2000 आपके 11 का। तो देख सकते हो कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसीलिए सभी क्वेश्चन को मैं लाया हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करा जाए। Okay, metal are good heat conductor because. अब देखो ये भी क्वेश्चन मैं सिर्फ बोल देता हूँ, ठीक है। ये आपका आर एस एम एम बी में पूछा गया था, है ना, R S M S S B में जेई में। फिर आपका एन पी सी एल माने पी एस यू में पूछा गया था। फिर और एक P S U H P C L JE में पूछा गया है, एस एस सी जेई में पूछा गया था, गुजरात पी सी एस में पूछा गया था और रेलवे जूनियर इंजीनियर में पूछा गया क्वेश्चन था। मतलब बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, इसीलिए दिस क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि कोई, कोई क्वेश्चन 10 बार, कोई क्वेश्चन पाँच बार, 8 बार, 10 बार पूछा गया है। तो आंसर बताइएगा। Very nice, correct answer of your free electron, है ना। हीट कंडक्टर था मेटल्स में due to free electron. Clear, very good. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, which material has the maximum thermal conductivity. इस तरह से कई बार ऑप्शन दे देगा आपको, अब इस ऑप्शन में चूज करना है। अब आपको डाटा पूरा पता होना चाहिए सबका, डाटा अगर आपको सबका पता रहेगा तो आप आराम से इसका जो है आंसर कर सकते हो। इसीलिए मैं आपको डाटा बताते चलता हूँ, जब भी कोई नया क्वेश्चन आता है तो आपको डाटा बताते चलता हूँ। देखो अब मैं फिर से डाटा एक बार आप लोगों को फिर से रिवाइज करवाने का ट्राई मैं कर रहा हूँ। ये रहा मेरा मटेरियल जो छूट गया है, यहाँ पे कुछ आ रहा है उसको भी ऐड कर रहा हूँ। और ये थर्मल कंडक्टिविटी, जैसे डायमंड बार बार रिवीजन में करवाते चलूँ। देखो मेरा आदत है और मैं आपको हमेशा कहूंगा जब तक आप जिस दिन आप आपका आ जाएगा, ये रहा ज्वाइनिंग लेटर, जब तक ज्वाइनिंग लेटर ना आ जाए चीज़ों को 100 बार पढ़ना पड़ो, 1000 बार पढ़ना पड़ो, कभी भी उससे झिझकना नहीं कि सर एक ही चीज़ को बार बार पढ़ता रहे, आपका जॉब निकल गया क्या नहीं निकला है ना, तो करते रहो, है ना। क्योंकि नहीं होता पत्थर में भी अगर रगड़ा जाएगा ना तो उसमें भी दाग आ जाता है, तो आपका क्यों नहीं तैयारी होगा। लेकिन 100 बार पढ़ोगे एक चीज़ को, बार बार रिविजन करोगे तभी तभी ना याद हो पाएगा। तो जैसे मैंने कहा था डायमंड, है ना, डायमंड, तो डायमंड का क्या था अभी तक याद हो गया, 2300 वाट पर मीटर केल्विन, जो कि हाईएस्ट होता है, है ना, जो कि क्या होता है मेरा हाईएस्ट होता है, ठीक है। अब मैं सिर्फ कुछ कुछ बात बता, जैसे मैंने कहा था आपको एक इंपॉर्टेंट सिल्वर का, सिल्वर का कितना होता था 400 के आसपास वाट पर मीटर केल्विन, कभी कभार 405 भी बोल देगा उसी रेंज में। फिर मैंने बताया था इसके बाद कुछ मैं यहाँ पे न्यू बता दूं, जैसे कॉपर का मैंने आपको बताया था नोट्स में कितना था, 385 380 बताया था, इसका 350, तो 385 लेके भी चला जाता है, तो ध्यान रखना, याद रखना ये अलग अलग बार मैं अलग अलग भी लिख सकता हूँ क्योंकि वो वेरी करते रहता है। एल्युमिनियम का 200 के आसपास रहता है। स्टील का अगर बात करा जाए स्टील का, तो मैंने कहा था 15 17 15 18 इस तरह से, तो 15 से लेकर ये 45 तक भी जा सकता है मैक्सिमम, ठीक है, ये ध्यान रखना। अच्छा फ्रियोन, फ्रियोन का बात कर रहे थे तो चलो मैं फ्रियोन का यहाँ बता देता हूँ, जैसे मेटल्स है लेकिन चलो फ्रियोन फ्रियोन बोल रहे थे ना, तो फ्रियोन का जो हो जाता है वो हो जाता है कितना आपका, फ्रियोन 12 का बात करें 0.0083 वाट पर मीटर केल्विन, समझ गए। अच्छा एक और एक मैं बता देता हूँ यहाँ पे आइस कोल्ड, माना सॉलिड आइस है ना, जो सॉलिड आइस रहता है इसका कितना रहता था, 2.25 के आसपास पाया जाता है वाट पर मीटर केल्विन। तो on the behalf of that यहाँ पे आप लोग बताओ कि किसका थर्मल कंडक्टिविटी जो है वो मैक्सिमम होगा। तो बोलेंगे सर माइल्ड स्टील, तो स्टील आ गया 15 से 45 के बीच में, कम आ गया। एल्युमिनियम, एल्युमिनियम 200 आ गया, उससे ज्यादा कॉपर का है। स्टेनलेस स्टील तो आखिर स्टील में ही आ जाएगा, यानी सर सबसे ज्यादा तो यहाँ तो मुझे कॉपर का ही नजर आ रहा 385, क्योंकि उसके बाद तो कम है। स्टील का बात करेंगे इन दोनों स्टील का तो 15 से लेकर 45 तक होगा, एल्युमिनियम का बात करेंगे तो 200 के अराउंड में होगा। तो पकड़ गए ना। तो जो चीज इस तरह से आपका रहेगा ना, देखो आपको ये चीज दिमाग लगाना है। जब आप पीवाईक्यू लगाओ ना, जब आप पीवाईक्यू लगाते हो, किसका पीवाईक्यू लगाते हो, प्रीवियस ईयर का। खासकर मैं यहाँ पे देखो, इसलिए मैं मेहनत करता हूँ आप लोग के लिए ताकि आप लोग एंजॉय कर पाओ क्लास को और अच्छा से अच्छा कंटेंट मिल पाए। आप ज्यादा से ज्यादा क्या क्वेश्चन लगाओ, आरआरबी का, जेई का, एई का। अब यहाँ पे मैं आप लोग को इसरो से लेकर मतलब इंडिया के ऑल जेई जितने भी स्टेट में हो, जैसे मैं देखो ये क्वेश्चन कहाँ, उड़ीसा जेई में पूछा गया क्वेश्चन है, गुजरात पीसीएस में कुछ पूछा गया क्वेश्चन है, इसरो में और डीआरडीओ में पूछा गया क्वेश्चन है, समझ गए। इस तरह का इससे पहले मैं बताया था। तो अभी देखोगे ना इंडिया के हर एक स्टेट तक चल जाएँगे, राजस्थान से लेकर तमिलनाडु से लेकर बिहार, झारखंड से लेकर छत्तीसगढ़ से लेकर हर एक स्टेट तक हम लोग पहुँच जाएँगे और सारे के एजे का क्वेश्चन लगाएँगे। और जब आप इंडिया के हर एक कोना का स्टेट का एजे का क्वेश्चन लगा ले रहे हो तो फिर भाई आपको एग्जाम में क्वेश्चन क्यों नहीं लगा पाओगे, आराम से लगा पाओगे। तो वही टारगेट है। तो जहाँ से भी आपको नया कंटेंट मिले ना, कोई चीज मैं एक्स्ट्रा बना रहा हूँ तो वो नोट्स में ऐड कर लेना आप लोग, है ना। पूरी तरह से मेरे पे डिपेंड मत रहना कि सर नोट्स में जितना बता दिए, कुछ चीजें अगर मैं बोलूंगा खुद बोलूंगा कि सर ये कुछ नया लग रहा है ऑटोमेटिक, तो उसको ऐड कर लेना, है ना, समझ। जैसे मान लो सॉलिड आइस के बारे में नहीं बताया था, यहाँ मैंने बता दिया तो ऐड कर लेना। फ्री एंड टोल तो बताया था, बाकी सब बताया था, समझ गए। सर कब लिए थे इसका क्लास? डियर यूट्यूब में ही पड़ा हुआ, दो लाइव क्लासेस थ्योरी पूरा समझाया हूँ, ठीक है। आप देखो जाके यूट्यूब में लाइव सेक्शन में जाके चेक करो। प्राइस संध्या पूछ रही है, तो डियर उसके लिए मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में ही, आज तो ऑफर भी चल रहा है। कई सारे स्टूडेंट दो दिन से जब मैं लाइव आ रहा था क्लास तो बच्चे बोल रहे थे सर जी कोर्स परचेस करना, कोर्स परचेस करना है। तो आज आप लोग का चल रहा है ऑफर चल रहा है, क्योंकि ईद है तो ईद में आप लोग को 20% तक ऑफ दिया जा रहा है डायरेक्ट कॉन्सेप्ट डिकोडर के ऐप को डाउनलोड करके। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा और 30% तक भी आपको ज़्यादा भी मिल सकता है, आप नंबर में अगर कॉन्टैक्ट करोगे तो आपको एक्स्ट्रा ऑफर भी मिल जाएगा। चलिए ओके, आगे बढ़ता हूं मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्या कहा गया, the term, मेरा नाम ले लेना, uttam sir बताए थे सर एक्स्ट्रा ऑफर भी मिल सकता है क्या 20% के अलावा, तो you will get offer. चलिए बात करते हैं term energy transfer refer to the exchange of energy between two system via thermal interaction, heat energy, work energy, pressure change और या फिर मोमेंटम ट्रांसफर। क्या क्वेश्चन बोल रहा हूं, पहले पढ़ना, समझने का ट्राई करना, then attempt करना आप क्वेश्चन को, then आप अटेम्प्ट करना, ठीक है।
बिल्कुल करेक्ट जवाब है, बिल्कुल करेक्ट जवाब है। आदित्य राज, क्या बात है आदित्य राज, आप बहुत दिन के बाद दिखाई दिए डियर। आप तो रेगुलर आते थे, लेकिन मुझे लग रहा कि आप एक दो दिन से शायद क्लास में नहीं दिखे हो। आदित्य राज, क्या आप हीट ट्रांसफर का दोनों लेक्चर थ्योरी वाला अटेंड हुए थे? या शायद आपने बाद में देखा हो, क्योंकि मुझे लग रहा कि क्योंकि आप तो इससे पहले जो पूरा थर्मो हम लोग पढ़ाए थे आप पूरा लाइव थे, है ना, ऐप में भी रहते थे, यूट्यूब में भी रहते थे। वेरी नाइस, इसमें सबका करेक्ट है, ठीक है, ए हीट ट्रांसफर करेक्ट हो जाएगा। तो जैसे मैं बता दूं, संध्या कुमारी, संध्या क्लासेस करेक्ट है, सुलभ शक्ति आपका करेक्ट है, आदित्य राज बिल्कुल करेक्ट है डियर आपका, है ना, फिर डियोक लाइफ करेक्ट है, तो सुधा, सुबोध करेक्ट है, विकास, निशा, सरिका, अमित, है ना, Manish, Manisha and Chandan. Yes sir, हाँ वही मुझे लगा क्योंकि आपका नाम मैं भूलता नहीं हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम लोग पढ़ते हैं साथ में, पढ़ रहे हो आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं, क्योंकि कहा गया एनर्जी ट्रांसफर, क्योंकि जब तक टेम्परेचर डिफरेंस नहीं रहेगा तब तक मेरा हीट जाता नहीं था। ये अगर हायर रहेगा टेम्परेचर लोअर, तब जाके मेरा क्या करेगा, हीट जो है वो ट्रेवल करेगा। तो हीट ट्रांसफर कब होता है, व्हेन एनर्जी ट्रांसफर। एनर्जी मतलब ये हाई एनर्जी, ये लो एनर्जी। इसके अंदर हाई एनर्जी क्यों है, क्योंकि हाई एनर्जी इसलिए है क्योंकि ज़्यादा इसके अंदर का टेम्परेचर है, प्रॉपर्टी की वजह से, यही प्रॉपर्टी का चेंज मुझे मिलता है और इसका एनर्जी मेरा लो एनर्जी है, तो हाई एनर्जी से low energy because temperature difference है, तब जाकर मेरा हीट फ्लो करता है। तो वही कहा गया the term energy transfer refer to the exchange of energy between the two system via thermal interaction. कौन सा, हीट ट्रांसफर, क्योंकि heat is a form of energy. Temperature तो बेसिकली बताता कोई चीज कितना हॉट है और कोई चीज कितना कोल्ड है। आशा आपका भी बिल्कुल करेक्ट है। चलो very nice, okay. Next question आ जाता है ट्वेल्थ नंबर का, क्या कहा गया देखो। और एक चीज मैं आपको बोलूंगा, आप अगर थ्योरी सेशन में, मेरा बात समझना, कभी कभार क्या करते हो कि आप थ्योरी में लाइव नहीं आ पाते हो, है ना। थ्योरी में अगर लाइव नहीं भी आ पाए चलेगा, ठीक है, बाद में। वैसे तो मैं बोलूंगा थ्योरी में लाइव आना और इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको समझ में अगर नहीं आता है तो डायरेक्ट आप मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। बाद में देखो अगर कोई क्वेश्चन आपका कंफ्यूजन आ गया तो फिर आप क्या करोगे, क्योंकि मैं एवरी कॉन्सेप्ट के बाद आप लोग से पूछता हूं कि समझ आया कि नहीं। लेकिन फिर भी अगर लाइव किसी कारणवश आप नहीं आ पाए तो आपको कम से कम एमसीक्यू में तो लाइव आना ही आना है, क्योंकि वो टेस्ट की तरह काम करता है ना। जब मैं लाइव में टाइम आपको देता हूं इस पर्टिकुलर टाइम पे, इतना टाइम पे, फिर आगे क्वेश्चन बढ़ जाता है, तो आपको भी अच्छा लगता है कि अच्छा सारे स्टूडेंट के साथ मैं भी आंसर दे पा रहा हूं, आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। बाद में देखोगे ना तो लाइव में आप ये जो सभी है ना, जितने स्टूडेंट है कमेंट कर रहे जा रहे हैं, आप भी सही कर रहे हो, तो वो बाद में अकेले करोगे तो मजा नहीं आएगा, है ना। मैं हर बार बोलूंगा यस डियर आपका करेक्ट है, तो वो अच्छा लगता है, आपको अच्छा एक मोटिवेशन मिलता है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है। तो एमसीक्यू में कम से कम लाइव आना ही आना है। अगर लाइव उसको थ्योरी को कोई कभी कभार कहीं छूट गया, लेकिन इसमें का आना ही आना, क्योंकि ये टेस्ट की तरह था, है ना, तो इसमें आइएगा। चलिए, अच्छा हाँ, ये एक एक्स्ट्रा मैं आपको बता दी हूँ, बाद में हम लोग डिस्कस करेंगे। ये शायद कुछ बच्चे अगर आंसर नहीं कर पा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ कहा गया रेशियो, थर्मल कंडक्टिविटी आप पढ़े हो ना, तो कभी कभार क्या बोल देता है कि थर्मल कंडक्टिविटी के और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के बीच का जो रिलेशन होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं लॉरेंज नंबर, है ना। इसको क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है लॉरेंज नंबर। इस बात का ध्यान रखना। तो थर्मल कंडक्टिविटी जो मेरा लोरेंज, लोरेंज नंबर होता है ये हो जाता है थर्मल, थर्मल कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी बटा डिवाइड बाय इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, क्योंकि you know that अधिकतर जो मेटल होता है they are very good conductor of heat as well as electricity. इसलिए तो इससे हम लोग भाई आप कोई भी देख लो हीटर का भी चीज़ें बनाते हैं गर्म करने के लिए, और इससे तार भी बनाते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी को भी फ्लो करवाता है, राइट। तो heat as well as electricity को बहुत अच्छा मेरा करता है ट्रेवल, क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, इसी फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से हीट को भी कंडक्ट करता है और इलेक्ट्रिसिटी को भी कंडक्ट करता है। क्लियर माय पॉइंट और नॉट? चलिए, तो इसीलिए ठीक है, प्रेंटल नंबर का तो हो जाता है डियर स्टूडेंट आपका म्यू सी पी अपॉन के, और वही अगर नसल्ट नंबर का बात करेंगे तो आपका एच एल अपॉन के आ जाता है, ठीक है। लेकिन ये सब के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे रेडिएशन में, डोंट वरी, ऐसा नहीं है कि ये सारे के सारे जो नंबर है ना सबके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन चैप्टर चैप्टर का बात है, अलग अलग जैसे जैसे चैप्टर बढ़ते जाएगा आप लोग को सब चीज़ बताया जाएगा। लेकिन मैं अभी नहीं चाह रहा हूँ कि जो चीज़ आपको नहीं पता या बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं पता, जो नहीं पढ़े उनको मैं बताऊंगा तो लगेगा सर कुछ ऐसा चीज़ बता रहे हैं जो हमको समझ नहीं आ रहा, तो एक स्टूडेंट को समझाने क्या फायदा जो मैं पढ़ाऊंगा ही, तब समझेंगे डिटेल में, राइट। चलिए ये सभी के बारे में बताएंगे सुलभ शक्ति, अभी हम लोग चैप्टर आएगा, फिलहाल अभी मैं बता दिया कि ये इसके रेशियो को ये बोलते हैं क्योंकि थर्मल कंडक्टिविटी पढ़ लियो तो ये बुझ सकता है, इन सब के बारे में पढ़ेंगे, अभी फायदा नहीं है डिस्कस करना, वो थ्योरी पहले पढ़ाएंगे देन क्वेश्चन आगे तो बेटर है ना। अभी ये थ्योरी सेशन तो है नहीं, अभी एमसीक्यू सेशन है, तो फोकस करते हैं हम लोग एमसीक्यू वगैरह में। हाँ, जो पढ़ाया उससे रिलेटेड जो आएगा एक्स्ट्रा चीजें वो जरूर डिस्कस करेंगे, लेकिन जो पढ़े ही नहीं अभी उसके बारे में फायदा क्या बता के, है ना। जब कंप्लीट हो जाएगा ना सब्जेक्ट हम लोग का, देन इस तरह का क्वेश्चन लगाएंगे, तब जो चीज छूट भी जाएगा कुछ भी रहेगा बताते चलेंगे। डायमेंशनलेस नंबर चंदना बोरे बहुत कंफ्यूज करते हैं ना, मेरा एक बार लेक्चर देख लेना, गलती से भी कंफ्यूजन आपका कभी नहीं होगा, पक्का मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी देता हूं। जब मैं आपको डायमेंशनलेस नंबर बताऊंगा तो हंड्रेड परसेंट है कि आपको गलती से भी कंफ्यूजन नहीं होगा, ये लिख लो आप, है ना, क्योंकि मैं बहुत अच्छे लाइव आना ना, आप लोगों को जब तक आपका कंफ्यूजन समझ नहीं आता है मैं आगे ही नहीं बढ़ूंगा, तो आप बिल्कुल टेंशन ना लो। बहुत ही मैं दस तरीका आप लोगों को समझाऊंगा, दस तरीका का ऑप्शन लूंगा और तरीका लूंगा जिससे आप लोग को बेहतर तरीके से समझ सकते हो, राइट। चलिए, तो आंसर यहाँ पे आने लगा, very nice, A will be the correct answer, conduction. यहाँ किसी का तो कन्वेक्शन आया था, मैं देख रहा था बताने, आदित्य राज कन्वेक्शन यहाँ पे क्यों बोल दिया डियर? मैंने कहा था मोलिकुलर कोलिजन के वजह से, तो कोलिजन कंडक्शन में होता है डियर, कन्वेक्शन तो मोशन कर जाता, टकराता, ठीक है, वो टकराता, ये रहा एक मोलिकुल, मोलिकुल है, मोलिकुल, ये टकराया टकराया टकराया, हीट को पास करता है, ठीक है, हीट ट्रांसफर कोलिजन की वजह से टकराया, फिर आगे आ गया, मोशन करता कन्वेक्शन में, राइट। तो आंसर will be your A number. तो बहुत सारे का करेक्ट है। चलो मैं एक बार नाम सबका ले लेता हूँ, जैसे रुपेश हो गया, डियोक लाइफ हो गया, सु-, सुलभ शक्ति हो गया, तब तक एड आ गया यूट्यूब का, एक सेकेंड, है ना। फिर मैं बात करूंगा अमित, राम, पूजा, मनीषा, चंदन, सुबोध, विकास, ठीक है, एंड आशा, निशा, इन सब का करेक्ट है। चलिए यस यस, बल्क मोशन में होता है, बिल्कुल correct. Okay, 15, in which of the following material is the heat energy propagation minimum due to the conduction heat transfer. कहा गया कि देखो हीट ट्रांसफर जो करता है वो मिनिमम करता है, प्रोपगेट होता है, जाता आता है, है ना, फ्लो करता है, due to conduction heat transfer minimum करता है, तो वो कहा गया किसमें आपका हो जाएगा। चलिए बताइए सबसे कम किसमें होता है? बिल्कुल करेक्ट जवाब है एयर में। एयर में होता है क्योंकि ये सब का सब देखोगे, लेड का बात करेंगे, कॉपर का बात करेंगे, इवन तक की वाटर का भी बात करेंगे तो एयर से थोड़ा ज्यादा ही होता है। वैसे दोनों कम होता है, लेकिन इन दोनों के कंपेयर में क्या होता है, एयर का सबसे कम होता है, right. Very good very good, ये भी मैं आपको बता रखा हूँ। तो आगे बढ़ता हूँ मैं। चलिए very nice, D D D बिल्कुल करेक्ट है डियर। सुलभ शक्ति सबसे पहले आपका करेक्ट था, फिर रुपेश का करेक्ट था, फिर आदित्य राज आपका, फिर अमित, फिर निशा, फिर डियोक्लाई, फिर विकास, फिर पूजा, फिर सरिका, फिर चंदन, फिर Amit, Ram, Manisha. Because behave like a gas. Yes बिल्कुल करेक्ट जवाब है, बिल्कुल करेक्ट जवाब है, बिकॉज ये बिहेव करता है गैस की तरह। Okay, the following has the least value of thermal conductivity. देखो फिर से इसी तरह का क्वेश्चन पूछेगा, चार ऑप्शन आपको बोल देगा, बताओ least value of thermal conductivity, के का वैल्यू सबसे कम किसका होता है? रबड़। इस बार देखो सब आपका नॉन मेटालिक टाइप का दे दिया है ना, सब उस तरह से दिया है जिसमें कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन आप तेज हो, है ना, आप तो निकाल ही लोगे, क्योंकि you know that कि सर यहाँ पे तो मेरा एयर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट जवाब, क्योंकि एयर सर एयर का सबसे कम हो जाता है, एयर का सबसे कम हो जाता है, क्योंकि एयर का कितना होता है याद है थर्मल कंडक्टिविटी, कोई मेरे को बताना तो एक बार मेरे को एयर का बताना है ना, एयर का मेरे को बताना, बताइए एयर का कितना हो जाता है, एयर का बताना कितना हो जाता है। वाटर का 0.6 के आसपास होता है वाट पर मीटर केल्विन। एयर का याद है जीरो पॉइंट, यस यस बिल्कुल करेक्ट जवाब, बिल्कुल करेक्ट जवाब डियो लाइफ 0.023 बोल सकते हो, 24 बोल सकते हो, है ना, 23 या फिर 0.024 या फिर 0.2 भी बोलोगे तब भी चलेगा, 0.02 लेकिन है ना। वेरी वेरी गुड निशा, सुलभ शक्ति, आदित्य राज, डियो लाइफ सबका करेक्ट है, ठीक है, ये आप इस तरह से बिल्कुल very nice. Okay next question के ऊपर बढ़ते हैं। Thermal conductivity maximum for the which substance. देखो और ये कई तरह और ये बार बार अलग अलग एग्जाम में पूछा गया है, और ये एक क्वेश्चन में कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा। जैसे देखो ये आपका ये जो है MP sub engineer में है ना, राजस्थान के जूनियर इंजीनियर वाले में पूछा गया है, अच्छा केपीसीएल में पूछा गया है, और एनआर ये भी आपका पीएसयू है, एनआरएल जीईटी में पूछा गया क्वेश्चन, चार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो पूछता है इस तरह से, है ना। वेरी नाइस डायमंड, क्योंकि हाईएस्ट का बात करेगा वही 2300 सर वाट पर मीटर केल्विन, है ना, ठीक है, वेरी नाइस। चलिए अच्छा मैं गोल्ड बताया हूँ कि नहीं बताया आप लोग को, गोल्ड, गोल्ड के बारे में बताया, गोल्ड का थर्मल कंडक्टिविटी, तो अच्छा ये चलो खैर इस ये नहीं पूछा जाता है तो फालतू का बता के कोई फायदा नहीं, आपको फिर याद करना पड़ेगा।
हाँ कई सारा बुक का मैं लिया हूँ dear, Y C T one of them है, और कई सारा बुक का मैं लिया हूँ, तो सबको मिक्स करके यहाँ पे ऐड करके लाया हूँ। लेकिन हाँ उसमें भी बहुत सारा आपको क्वेश्चन जो है वो मिल जाता है एक्सप्लेनेशन, उस बुक को भी आप लगा सकते हो, है ना। कई सारा और बुक को भी ऐड में मैं करा हूँ, बिल्कुल बिल्कुल उस बुक को भी लिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। Okay, the thermal conductivity of copper at 300 kelvin is, लेकिन आपको किसी बुक का लगाने का जरूरत नहीं है, मैं हर एक मैं दो तीन बुक से कनेक्ट कलेक्ट करके सारे क्वेश्चन और अपने से भी कलेक्ट करके क्वेश्चन को सारा कलेक्ट आपको आपके लिए ला रहा हूँ, तो बस आप इतना पढ़ लो, सफिशिएंट आपके लिए। थर्मल कंडक्टिविटी ऑफ कॉपर, देखो ये टेम्परेचर वेम्परेचर दे देता है ना तो आप बस कंफ्यूज हो जाते हो, तो आपको कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होना, ठीक है, कंफ्यूजन आपको बिल्कुल भी नहीं होना है। Yes, answer will be your A number, answer will be your A number, ठीक है। यस, इसी के आसपास वेरी करता है। चलिए next question, heat pipe is widely, ये बहुत ज़्यादा पूछा आजकल पूछ रहा क्वेश्चन ना, तो देखा हम बहुत सारे क्वेश्चन में ये आ गया है, तो बोले चलो ये भी करवा देते हैं। हीट पाइप आजकल ना बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, क्यों यूज़ किया जाता है उसके बारे में क्वेश्चन है, तो मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ। ये एक तरह से सुपर कंडक्टर की तरह काम करता है, मतलब ये हीट जो होता है ना, थर्मल कंडक्टेंस अगर बात करा जाए इसका जाए तो ये 500 गुना ज़्यादा होता है जो नॉर्मल हीट पाइप होता है। मतलब मान लो आप कोई चीज़ को पास करवा रहे हो, ठीक है, पास करा रहे हो, तो हीट कंडक्शन आपको करना है, तो आप इस तरह के पाइप का यूज़ करोगे ज़्यादा ज़्यादा जो हीट को कंडक्ट करे, ठीक है। इसका बहुत ज़्यादा हाई रेट ऑफ होता है, वेरी हाई होता है, वेरी हाई होता है। क्या होता है? Rate of heat transfer, rate of heat transfer 500 गुना ज़्यादा नॉर्मल पाइप से, इसलिए इसका बहुत ज़्यादा यूज़ करा जाता है, ठीक है। सुपर कंडक्टर की तरह ये मेरा काम करता है, सुपर कंडक्टर की तरह ही काम करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव करते हैं। Thermal conductivity of any material depend on temperature, density, phase of matter या all of the above. Thermal conductivity, conductivity का बात करेगा के किस पे डिपेंड करता है इसका, जैसे कि ये कहाँ इस्तेमाल करते हैं, पिछले वाला क्वेश्चन था, तो आप देख सकते हो कि मान लो आपको कहीं पे जो थर्मल पावर प्लांट होता है, स्टीम पावर प्लांट होता है, है ना, उन सभी जगहों पे हम लोग क्या करते हैं उसके थ्रू से हीट पास करवाते हैं या फिर मेल्टेड मेटल पास करवाते हैं, हॉट गैसेस पास करवाते हैं। तो मैं चाहता हूं कि मान लो हॉट गैस एग्जॉस्ट गैस के रूप में बाहर कर रहे हो थर्मल पावर प्लांट से, आपने, आप चाहते हो जल्दी जल्दी वो ठंडा कर जाए, हीट को रिलीज करे, तो आप ऐसा कोई चीज़ नहीं यूज़ करोगे तो जो भाई हीट मेरा बहुत गर्म हो जा रहा है, जैसे मान लो ऊपर में आप लगा लिए, चिमनी उमनी देखो, चिमनी के ऊपर मान लो लगा लिया आप, इससे हॉट एकदम गैस बाहर हो रहा है, तो ये गर्म हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, लाल हो जाएगा, ये मेटल को भी तो खराब करेगा। आप चाहते हो कि ऐसा मेरा रहे कोई प्रोडक्ट बनाओ मेटल का जो ज़्यादा ज़्यादा मेरा हीट को जल्दी पार कर दे और जल्दी ठंडा हो जाए, तो थर्मल कंडक्टिविटी जिसका ज़्यादा रहेगा उसी को यूज़ करोगे, उन जगहों पे उसका यूज़ करा जाता है। चलिए तो बताइए इसका आंसर क्या आ जाएगा 31 का। अच्छा यहाँ पे आंसर तो बहुत सारे चुका चुका है, वेरी गुड डियर, सभी का करेक्ट आंसर है, answer will be D number, ठीक है। सभी पे डिपेंड करता है, वही फोरियर लॉ से भी आप लोगों को पता है, उसी पे निकाल सकते हो। Thermal conductivity of material depend on the phase matter density, इन सब में डिपेंड करता है, राइट। तो D will be the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक सेकंड, क्या क्या कौन सा समझ नहीं आया डियर सरीका, कौन सा क्वेश्चन नहीं समझ आया? क्या इस वाला 31 वाला नहीं समझ आया आपको? बताइए प्लीज प्लीज आप पूछिए कौन सा क्वेश्चन नहीं समझ आया। सर समझे नहीं क्या मटेरियल डी, मटेरियल डी किस क्वेश्चन का बात करें, क्वेश्चन नंबर 27 या आप पूछ रहे हो 31 के बारे में, किसके बारे में पूछ रहे हैं? तो इसमें आपका ऑल ऑफ the above हो जाएगा, क्योंकि जो मटेरियल होता है, मटेरियल डिपेंड ऑन, देखो थर्मल कंडक्टिविटी, अच्छा अच्छा ये क्वेश्चन पूछा गया क्या कि thermal conductivity of any material, जैसे मान लो कोई मटेरियल है, जैसे मैं ले लिया हूँ आयरन ले लिया हूँ, या फिर मैं स्टील ले लिया हूँ, समझ गए, या फिर मैं यहाँ पे ले लिया हूँ कोई वुड ले लिया हूँ, कुछ भी है, है ना। तो ये अगर है, ये अगर कोई भी इस तरह का रहेगा तो ये किस पे किस पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर में डिपेंड करता है, कितना गर्म कर रहे हो उसके बेसिस पे थर्मल कंडक्टिविटी ऊपर नीचे, लिक्विड के लिए, गैस के लिए देखे थे ना कि अगर मैं बात करता हूँ इसी तरह का, जैसे मैंने कहा था गैस के लिए, तो अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो थर्मल कंडक्टिविटी बढ़ता है, सॉलिड में घटता है। डेंसिटी भी डिपेंड करता है कि भाई उसका एटॉमिक स्ट्रक्चर वगैरह कैसा है, अमॉर्फियस है, क्रिस्टलाइन है, और फेज ऑफ द मैटर भी डिपेंड करता है, सॉलिड है, गैस है, लिक्विड है, क्योंकि गैस में दूर दूर हो जाता है, सॉलिड में सामने सामने आता है, मैटर करता है। अच्छा सुपर कंडक्टर वाला चलो समझा देता हूं मैं। यहाँ मैंने बात कहा था कि हीट पाइप वाइडली यूज किया जाता है नाउ डेज, तो मतलब नॉर्मल एक पाइप रहता है, एक होता है हीट पाइप। तो हीट पाइप का ज़्यादातर यूज किया जाता है आज के टाइम पे, क्योंकि ये सुपर कंडक्टर की तरह काम करता है। इसका रेट ऑफ हीट फ्लो बहुत ज़्यादा होता है, मतलब जल्दी जल्दी हीट को ही रिलीज करता है। जैसे समझ लो कि मेरे पास कोई इस तरह का फैक्ट्री है और ये यहाँ पे हम लोग कोई मेल्ट को पिघला के कोई पार्ट्स को ढाल रहे हैं, इस तरह का कुछ कर रहे हैं। अब ऊपर में मैंने क्या कर दिया, इस तरह से लगा दिया आपका सुपर कंडक्टर का हीट पाइप, ये मैंने हीट पाइप को लगा दिया। अब यहाँ से क्या हो रहा है, दिन भर दिन भर आपका क्या हो रहा है, यहाँ से हॉट गैसेस एकदम निकल रहा है, ठीक है, एकदम गर्मा गर्म। अब ये जो अगर मैं लगाऊंगा मान लो प्लास्टिक जैसा तो पिघल जाएगा, या मेटल लगा तो ज्यादातर गर्म गर्म होकर उसमें स्ट्रेस जनरेट होगा और वो जल्दी जल्दी खराब हो सकता है। अब भाई कितनों अगर ज्यादातर उसको गर्म करते रहोगे तो मेटल भी एक टाइम के बाद उसका लाइफ खत्म हो जाता है, क्योंकि आपके अपने अंदर का हीट को रख रहा है, तो अगर अपने अंदर हीट रहेगा तो एक टाइम के बाद वो खराब होएगा ही होएगा। लेकिन ये अगर अपने अंदर का हीट को जल्दी जल्दी रिलीज कर दे, ठंडा हो जाए तो ज़्यादा बेटर कहलाएगा। तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं हीट पाइप का, क्योंकि ये 500 गुना ज़्यादा होता है ही अपना हीट को रिलीज करता है than the normal pipe. Normal जो भी रहेगा स्टील वगैरह, हीट पाइप उसमें कुछ इस तरह बनाया जाता है एलो वगैरह डाल के, समझ गए।
समझ गए? ओके, समझ गए, okay okay. Sir exam exam date बताइए। तो आप लोग का एग्जाम डेट काफ़ी जल्द होगा, काफ़ी जल्द। आप ये रख सकते हो विद इन टू मंथ के अंदर, जैसा न्यूज़ आ रहा है कि एक से दो मंथ के अंदर आपका एग्जाम ले लिया जाएगा, समझ गए? आप विद इन टू मंथ मान के चल सकते हो। चलिए ये भी क्वेश्चन आ गया। Cork is a very good insulator. देखो कॉर्क जो होता है, कॉर्क ये बहुत अच्छा इंसुलेटर रहता है। तो आपको पूछा गया क्यों? लो डेंसिटी, एटॉमिक आपका कोलिजिंग, कोलाइडिंग फ्रीक्वेंसी, फ्री इलेक्ट्रॉन या पोरस बॉडी। कभी कभी ना दिमाग में कुछ चलता है और कुछ मैं बोलता हूँ तो फंस जाता हूँ, पता नहीं क्यों। थर्टी टू का डी, थर्टी टू का डी नहीं, थर्टी टू नहीं है डियर, ये मैं क्वेश्चन लिया हूँ ना जो आपके जो मैं पढ़ाया हूँ, बहुत सारा क्वेश्चन बीच बीच में कब है, जैसे आप देखोगे कि थर्टी वन के बाद डायरेक्ट फोर्टी वन आ गया। क्यों? क्योंकि बीच में कई सारा ऐसा टॉपिक का क्वेश्चन था जो मैं अभी तक आपको पढ़ाया नहीं हूँ, तो उसको ऐड नहीं करा हूँ। जैसे जैसे हम लोग टॉपिक में पढ़ेंगे, थ्योरी पढ़ते जाएंगे, उसको भी ऐड कर दिया जाएगा। जल्द जल्द आ जाएंगे सर, अभी छुट्टी में गए इलेक्ट्रिकल वाले सर, उनका भी क्लास स्टार्ट हो जाएगा, बिल्कुल टेंशन ना लो आप लोग। तो यस, पोरस बॉडी के लिए dear answer will be D number, A और डी नहीं, लो डेंसिटी नहीं, हाँ लो डेंसिटी आप बोल सकते थे, लेकिन ये बेसिकली ना इंसुलेटर की तरफ भी आपका था पोरस, पोरस के वजह से। जो जो एग्जाम का अभी तक अपडेट नहीं आया वो जल्द अपडेट हो भी जाएगा, टेंशन ना लो, बिल्कुल टेंशन ना लो, पढ़ाई करो आप फोकस में, जल्द अपडेट वो भी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बात करते हैं फोर्टी टू के बारे में, फोर्टी टू के बारे में, ठीक है। इन डिसेंडिंग ऑर्डर में कहा गया है of magnitude the thermal conductivity of pure metal, liquid water, saturated water vapour, aluminium. तो वैसे मैं सबका बताया हूं, मैंने कहा था वाटर और स्टीम वाले में स्टीम होगा तो दूर दूर चल जाएगा तो थर्मल कंडक्टिविटी कम हो जाएगा, तो ये पकड़ लेना कि वाटर का तो स्टीम वाले से सेचुरेटेड वेपर से थोड़ा सा क्या होगा, ज़्यादा होगा, इस तरह से। फिर बात करते हैं आयरन का और एल्युमिनियम का, तो आयरन अगर बात करेंगे तो एल्युमिनियम से ज़्यादा होगा, तो आयरन एल्युमिनियम फिर लिक्विड, फिर ये, तो ये इस तरह से आप पकड़ सकते हो। सी सर फोर्टी टू, फोर्टी टू अच्छा डी पक्का, पक्का आप कंफर्म हो? वेरी नाइस, अब सभी बच्चे का आ ही रहा है तो अब तो भाई कंफर्म करना ही पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है ना। तो एल्युमिनियम का सबसे ज़्यादा होता है, देन आपका हो जाता है आयरन का, दैट्स करेक्ट। देन उसके बाद जाता है लिक्विड का, एंड देन आपका वेपर वाला का। तो अच्छा डी करके है ना, तो ये डी आएगा, फिर ए और लिक्विड वाला बी और देन सी, तो answer C. Very nice, yes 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 yes, descending बोला, राइट, यस यस, करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, डिसेंडिंग बोला डियर, हाँ हाँ सी होगा ना, कोई बात नहीं, असेंडिंग आप समझे, डिसेंडिंग हो जाएगा, ठीक है। Okay, thermal conductivity of iron with raise in temperature, अगर हम लोग आयरन का बात करेंगे, it's a solid, it's a solid है ना, तो इसमें अगर इसका क्या करेंगे, टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो बताइए थर्मल कंडक्टिविटी जो होगा बढ़ेगा या ना, नॉर्मली क्या होगा बताइए, क्या हो जाएगा आंसर? सॉरी क्यों बोल रहे डियर, ए आपने कहा था, नहीं डियर डी होगा, डी होगा, ठीक है। गेस नहीं है, it's not a guess, please ध्यान दो क्वेश्चन पे, इट्स नॉट अ गेस। आप लोग ए आंसर मारे जा रहे हो, मारे जा रहे हो एक आंसर। थर्मल कंडक्टिविटी कहा गया कि यहाँ पे के अगर राइज कर रहा है, thermal conductivity of iron with raise in temperature, gas के कंडीशन में कहा था कि अगर ये बढ़ेगा तो वेलोसिटी बढ़ेगा, कोलोजन बढ़ेगा तो थर्मल कंडक्टिविटी बढ़ेगा। सॉलिड, इसीलिए मैं पहले बोला सॉलिड है डियर, बार बार ध्यान दो प्लीज, ये सॉलिड है। तो यहाँ पे मेरा इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है के का, के का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है बी बी बी। मैं बताया था इस सर का क्वेश्चन एक आया था और मैं बताया भी था, तब आप लोग बोले भी थे यस सर, मैंने बताया था, है ना, लेकिन फिर आप कंफ्यूज हो गए, बी होगा सर, यस वही तो मैं बोल रहा हूँ डियर, डिक्रीज होगा ना, डिक्रीज होगा ना, ध्यान रखना। गैस में इंक्रीज करता मतलब गैस में जो होता है वो टी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किया जाता है, एंड सॉलिड में अगर बात करेंगे तो टी जो होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है इसका, तो अगर ये बढ़ा तो ये घटेगा, यहाँ बढ़ रहा तो ये भी बढ़ेगा, समझ गए, इस बात का ध्यान रखना है। Liquid, liquid thermal conductivity decrease with increase in temperature, yes yes, चलो अब सबका करेक्ट आंसर, कोई बात नहीं, अभी गलती करना जितना गलती कर लो, गलती भी करो समझ भी लो, ठीक है, बट अभी गलती कर लेना, बाद में गलती बिल्कुल भी नहीं करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
कहा गया in solids dash is due to the combination of vibration of molecules and lattice. अच्छा conduction, very nice, answer will be your D number. Sir free electron तो बढ़ जाएगा ना जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो। चलो चंदन का एक क्वेश्चन है, इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। वो बोल रहा है कि टेम्परेचर बढ़ने से सर फ्री इलेक्ट्रॉन मेरा बढ़ जाता है आयरन का, राइट, बढ़ जाता है, ठीक है, फ्री इलेक्ट्रॉन बढ़ जाता है। तो टेम्परेचर बढ़ने के वजह से अगर फ्री इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा तो थर्मल कंडक्टिविटी मेरा घट कैसे गया? बिल्कुल करेक्ट जवाब है, ठीक है। मान लेते हैं कि फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ पे बढ़ रहा है, लेकिन ये भी तो डिपेंड करता है कि आयरन वगैरह जो है ये सॉलिड में, सॉलिड में अगर बात करा जाए इसमें घटता है, वैसे इसके पीछे का रीजन और एक हो जाता है कि एटॉमिक स्ट्रक्चर कैसा है, इस पर बहुत सारा डिपेंड करता है, ठीक है। फ्री इलेक्ट्रॉन जरूरी नहीं कि सब में पाया जाता है अच्छी तरह से, उसमें भी पाया जाता तो किसी में कम किसी में ज़्यादा, ओरिएंटेशन भी मैटर करता है, है ना। इन सब के वजह से इसमें क्या हो जाता है, घटने लगता है। ऐसे इसका मैं प्रॉपर आपको बताऊंगा थ्योरी में, एक एनिमेशन के थ्रू मैं लाऊंगा ऐड करके, तब आपको बेटर तरीके से समझ आ जाएगा, डोंट वरी। अगर ये चीज़ अभी आपको लग रहा है ना तो आई विल क्लियरफाई इट, है ना, डोंट वरी, टेंशन ना लो, हर एक चीज़ का ऑप्शन है। इस चीज़ को और बेहतर तरीके से समझाएंगे। हाँ ठीक है, बहुत सारा है, उसके बारे में डिस्कस अभी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए इसको, अच्छा एक सेकंड, ये क्वेश्चन तो हो गया था ना, हाँ हाँ हो गया था, इसका बढ़ जाइए। ये भी, ये भी अच्छा है, डियो लाइक जो बोले वो भी सही है। अगर एक लाइन में ये भी समझना है कि जब टेम्परेचर बढ़ता है तो चलो वो तो एनिमेशन का दूर की बात है, डायरेक्ट आप ऐसे बोल सकते हैं कि डेंसिटी घट जाता है। सही है, एक तरह से अच्छा एक्सप्लेन आपने करा, एक वर्ड का कर देना कोई तो डेंसिटी घट जाता है, डेंसिटी घट जाता तो ऑब्वियसली बात है तो थर्मल कंडक्टिविटी भी घट जाता है, राइट। फिर डेंसिटी भी डिपेंड करता है, मैंने कहा था डेंसिटी बढ़ने के साथ साथ थर्मल कंडक्टिविटी बढ़ता है, हाँ तो इसे रिलेट कर सकते हो, डायरेक्ट समझ सकते हो, है ना, बाकी डिटेल में हम लोग समझेंगे, समझ गए। तो जो भी ये क्वेश्चन पूछा गया था ना, किनके द्वारा जो पूछा गया था, चंदन के द्वारा, तो यहाँ से आप रिलेट करके अभी समझ सकते हो अभी फिलहाल के लिए कि हाँ सर ये तो सही है, बाकी मैं और समझा दूंगा, don't worry. Okay, thermal conductive water at zero, तो भाई वाटर का भाई कितना होता है, अभी मैंने कहा था ना कितना हो जाता बताइए। ओके डी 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 बिल्कुल करेक्ट, चलिए वेरी नाइस। जीरो सिक्स के आसपास रहता है, आप जीरो सिक्स के आसपास भी ले सकते हो क्योंकि ये जीरो पॉइंट फाइव से लेकर जीरो पॉइंट सेवन के बीच में वेरी करता है ना वाट पर मीटर केल्विन। तो कभी आपका जीरो सिक्स रह जाता है, कहीं जीरो पॉइंट फाइव फाइव बोलेगा है ना, कहीं जीरो पॉइंट आपका सिक्स सेवन बोल देगा, तो कुछ भी आपका रहेगा तो जीरो फाइव से सिक्स के बीच में आपका वाटर का आ जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, वो टेम्परेचर के बेसिस में डिपेंड करता है, अधिकतर रूम टेम्परेचर ही हम लोग लेके चलते हैं। Thermal conductivity of water हाँ याद रखना ग्लिसरीन में और वाटर में एक चीज होता है कि बढ़ता भी है घटता भी है, है ना। इसके अलावे जितने भी आप देखोगे ना, जितना तरह का आपका, अगर मैं बात करता हूँ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि थर्मल कंडक्टिविटी, ये मैं मेंशन यहाँ पे कर देता हूँ कि ये साइज मैं आपको नहीं बताया हूँ, तो इस चीज़ को नोट कर लेना। क्या मैं लिखना हूँ यहाँ पे, दैट थर्मल, एक काम करता हूँ ना, शॉर्ट में मैं के बोल देता हूँ, है ना, कि K of liquid decrease with temperature increase, increase in temperature except water and glycerine. ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि फर्स्ट ये मेरा इंक्रीज करता है और with temperature and then decrease करता है विथ टेम्परेचर। ठीक है, पहले ये टेम्परेचर के साथ बढ़ता है और फिर ये टेम्परेचर के साथ घटने लगता है। ठीक है, टेम्परेचर के साथ क्या होता है, पर बढ़ने लगता है, क्योंकि आप लोग को अगर थोड़ा चीज़ें पता होगा ना तो कहा जाता है कि वाटर का डेंसिटी, वाटर का डेंसिटी जो होता है, डेंसिटी ऑफ वाटर मैक्सिमम कब होता है, तो जानते हो ना 4 डिग्री सेल्सियस में होता है। तो डेंसिटी थोड़ा बढ़ते जाता है ना, तो इसी की वजह से इंक्रीज करने के साथ थर्मल कंडक्टिविटी भी बढ़ता है, क्योंकि डेंसिटी बढ़ा तो अगर डेंसिटी बढ़ेगा तो थर्मल कंडक्टिविटी भी बढ़ता है, समझ गए। इसलिए एक एक टाइम तक फर्स्ट इंक्रीज करता है, इसलिए 4 डिग्री सेल्सियस तक क्या आता है, इंक्रीज करता है, इंक्रीज करता है, समझ गए। तो टेम्परेचर बढ़ने के साथ ये मेरा बढ़ा, ये कॉन्सेप्ट लगा लो। और जैसे उसके बाद फिर डेंसिटी फिर मैक्सिमम, मैक्सिमम से मिनिमम घटने लगता है, तो फिर टेम्परेचर अगर जैसे जैसे और बढ़ता है अब, तो फिर क्या होता है, ये डिक्रीज कर जाता है, तो ये भी डिक्रीज कर जाता है। क्लियर माय पॉइंट नोट? तो answer will be your A number. तो ध्यान रखना, इसको भी मैं बता दिया, ठीक है, ठीक है। तो के जो होता है डिक्रीज करता है, एक्सेप्ट ये दोनों का छोड़ के, वाटर ग्लिसरीन। तो ये वाला ध्यान रख लेना, इसको वीवीआई करके नोट डाउन कर लेना, इसलिए क्योंकि मैं थ्योरी में इसको नहीं बताया हूँ, शायद इसको नहीं बताऊंगा, एक पॉइंट का बात है ना, एक कोई कोई चीज़ एक एक पॉइंट का रहता तो उसको बस नोट डाउन कर लेना, काम बन जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पे, that thermal conductivity of wood depend on, wood जो लकड़ी होता है वो किस पे डिपेंड करता है, moisture, density, temperature, all of the above, किसमें मेरा डिपेंड करता है थर्मल कंडक्टिविटी ऑफ वुड। चलिए बताइए, थर्मल कंडक्टिविटी जो लकड़ी का होता है वो किस पे डिपेंड करता है, ये आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपको बताना है करेक्ट आंसर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा। एक सेकंड, हाँ चलिए D D D D D D, very nice, very good, very good, correct answer आपका डी है। Next question, unit of rate of heat transfer, rate of heat transfer का यूनिट क्या आ जाता बताना जल्दी से, बताइए क्या हो जाएगा इसका आंसर। सर किस किस, अ, प्रॉपर्टीज पे डिपेंड करता है, तो यहाँ तो लिख ही दिया गया डियर, है ना, ये थर्मल कंडक्टिव वुड, वुड जो है ना मॉइस्चर पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर में डिपेंड करता है, मटेरियल के प्रॉपर्टीज पे डिपेंड करता है, मटेरियल के स्ट्रक्चर पे डिपेंड करता है, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर वगैरह में डिपेंड करता है, राइट, ये सब पे डिपेंड करता है, विस्कोसिटी में डिपेंड करता है, काइनेमेटिक विस्कोसिटी पे डिपेंड करता है। Yes, answer will your what, answer क्या आ जाएगा मेरा, व्हाट हो जाएगा। चलिए अब देखो यहाँ पे, मैं यहाँ पे ना आप लोग ना इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हो, यूट्यूब वाला सेशन है, 71, ठीक है, 71, 83, 88, 89, 94, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 105, 106, 107 और 12, इतना ये सारे क्वेश्चन आप लोग को मैं होमवर्क देता हूं। इसको कब करेंगे, जब मैं कल या फिर जैसे मैं आपका थ्योरी में पढ़ाऊंगा ना, तो थ्योरी में सबसे पहले इन सभी क्वेश्चन को करवा दूंगा, ठीक है, क्योंकि अभी आप लोगों का टाइम हो चुका है, तो इन सभी को आप लोग को बनाना है, राइट। चलिए इस सभी को स्क्रीनशॉट ले लेना और बना के रेडी रखना, हम लोग उस समय पे और एक्सप्लेन कर देंगे। चलिए तो thank you so much dear student, आज का जो क्लास रहेगा सेम टाइम पे रहेगा, हम लोग थ्योरी डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए good bye and God bless you all.